हेलो गाइस, मैं प्रियल आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने इस चैनल पे priyal maam reasoning के अंदर। तो रेगुलरली हम सुबह की शुरुआत करते हैं आज के अपने टारगेट से। तो अगर आप नहीं जुड़े इससे जुड़िए, इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा भी होने वाला है और कम समय में आप रेगुलर वे में अपनी पढ़ाई को भी कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो अपने आप फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को। तो शुरुआत करते हैं टारगेट की। सबसे पहले हम बात करेंगे कैलकुलेशन वाले पार्ट। कैलकुलेशन में क्या करना होता है आपको, स्क्वायर, क्यूब्स और टेबल्स को मतलब बाय हार्ट आपको याद होना चाहिए। तो आज हम क्या करेंगे, क्यूब से फोकस करेंगे। एक से लेकर बीस तक के आपको क्यूब्स याद करने हैं। दिन में चार पांच बार लिखोगे अपने आप याद हो जाएंगे, ज़्यादा एफर्ट्स लगाने नहीं पड़ेंगे आपको। दूसरी चीज़ ये है, आपको तीन टेबल्स सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन की टेबल्स को आपको आज याद करना है। ठीक है, तो ये दो काम हो गए, इतना ही करना है बस। मुश्किल से आधा घंटा लगेगा आपको, दो तीन बार लिखोगे अपने आप याद हो जाएगी। उसके बाद बात करते हैं हम reasoning की। आज हम reasoning में क्या करने वाले हैं, फिगर काउंटिंग। आप फिगर काउंटिंग देखोगे, फिगर काउंटिंग आपके तीन चार पार्ट्स में होती है, रेक्टेंगल, स्क्वायर, सर्कल और आपका स्ट्रेट लाइंस और कुछ एक्स्ट्रा में। तो आज आप क्या करिएगा, ट्रायंगल को और स्क्वायर को पढ़िएगा। थोड़ा सा ये बड़ा पोर्शन ज़रूर रहता है, पर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको यहीं से आता है। देखिएगा, मेरी वीडियो अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर नोट्स बनाए तो वहाँ से भी देख सकते हैं। और करने के बाद कम से कम ट्राई कीजिए उससे वैसे संबंधित कम से कम तीस चालीस सवाल लगा लें, इतने में आपका फिगर काउंटिंग पूरा रिवाइज हो जाएगा। फिर बात करते हैं मैथ्स की। मैथ्स में मैंने आपको कल ही क्लास में अलजेब्रा की शुरुआत की थी, उसमें मैंने आपको पावर्स के क्वेश्चन करवाए थे कि पावर बढ़ती है तो क्या होगा, पावर घटती है तो क्या होगा। सारे क्वेश्चन हर एक टाइप का मैंने दो दो सवाल करवाए हैं। आप वैसे सवाल अपने किताब को अवेलेबल मैंने बोल रखा है, प्रीवियस ईयर खरीद लीजिए, जो भी किताब अवेलेबल आपको, वहाँ से पहले वीडियो देखिए, उसके बाद उस बुक से सॉल्व कर लीजिए, काम खत्म हो गया आपका अलजेब्रा का। फिर हम बात करते हैं अपने जीके की। जीके कभी छोड़ेंगे नहीं। जीके में क्या करेंगे आप, आप नॉर्थ स्टेट ले लीजिए ऊपर की, जम्मू हुआ, हिमाचल हुआ, दिल्ली हुआ, राजस्थान हुआ, यूपी हुआ, बिहार हुआ, ऊपर की कोई भी सिक्स स्टेट्स ले लीजिए। उन सिक्स स्टेट्स को आपको सीएम कॉपी में लिखते हुए चलिए, CM, governor, national park, wild life sanctuary, important dams और वहाँ पे कौन सी इंपॉर्टेंट रिवर है जो वहाँ बहती है। ये चीज़ें आपके हमेशा एग्जाम में आएगी। यहाँ से यहाँ से आप मान लीजिए स्टैटिक जीके से इस पोर्शन से स्टेट वाइज कम से कम दो से तीन सवाल बन जाता है। तो ये आप याद करेंगे, साथ साथ याद हो जाएगा। इतना सा काम है, पूरे दिन में इतना ही काम करना है केवल आपको, और सोचना ही नहीं है कि आगे सिलेबस होना या नहीं होना, इतना काम है। तो अगर आपको लगता हो कि आपको ये बेनिफिशियल है तो अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पूरा टारगेट होने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए कि yes ma'am we have completed. Take care, bye bye, have a nice day.